पूरी वीडियो देखिए, आपको यही पेपर ज़्यादातर मिल जाएगा देखने को, इसलिए एंड तक देखिए, पूरा पेपर आप सॉल्व करके आएंगे। पहला विकल्प, पहला बहुविकल्पीय प्रश्न खंड आ पूर्णांक 20 जो हमें ओ एम आर पर करना है वो वाले विकल्प हैं। अब ये बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग, शुक्लोत्तर युग। तो बाबू गुलाब राय द्विवेदी युग के प्रसिद्ध निबंधकार हैं, द्विवेदी युग के लेखक हैं। चिंतामणि किस विद्या की रचना है? तो चिंतामणि किस विद्या की रचना है? ये निबंध है। गबन किसकी रचना है? गबन किसकी रचना है? ये मुंशी प्रेमचंद्र की रचना है। गबन किसकी रचना है? मुंशी प्रेमचंद्र की। अब इसमें 20 विकल्प जो हैं वो 10 विकल्प गद्य पद के होंगे स्टार्टिंग के, और 10 विकल्प हिंदी व्याकरण के होंगे। अब ये 10 विकल्प जो गद्य पद के होंगे इसकी हम एक वीडियो अलग लेकर आएंगे, जिससे एक भी विकल्प आपका उसमें गलत नहीं हो। शुक्ल युग की समय अवधि है, शुक्ल युग की समय अवधि कितनी है? शुक्ल युग की समय अवधि है कितनी है? शुक्ल युग की समय अवधि 1919 से 1938 तक, क्योंकि 1843 या 1850, इस चीज़ को ज़रा डिटेल में समझना, 1843 या 1850 से हमारा आधुनिक काल स्टार्ट हुआ था, और आधुनिक काल का पहला वाला था हमारा भारतेंदु युग, जो 1900 तक चला था। कितने तक? 1900 तक। और 1900 से 1919 तक, 1900 से 1919 तक द्विवेदी युग चला था। फिर 1919 से 1938 तक शुक्ल युग और छायावादी युग दोनों साथ साथ में चले थे। तो 1919 से 1938 तक इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। नीड़ का निर्माण फिर, अगला है नीड़ का निर्माण फिर किसकी रचना है? नीड़ का निर्माण किस विद्या की बेटा, किस विद्या, किस विद्या की रचना है? ये आत्मकथा की रचना है। किस विद्या की? आत्मकथा की। अगला, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? तो ये प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? द्विवेदी युग, भारतेंदु युग, प्रगतिवादी युग या छायावादी युग। तो प्रिय प्रवास द्विवेदी युग की रचना है। अगला, मधुशाला किसकी रचना है? मधुशाला किसकी रचना है? हरिवंश राय बच्चन की रचना है मधुशाला, हरिवंश राय बच्चन की। अगला क्या है? भारत भारती किसकी रचना है? भारत भारती मैथिली शरण गुप्त की रचना है। आधुनिक काल की कब से कब तक, आधुनिक काल कब से कब तक, आधुनिक काल, तो आधुनिक काल 1843 या 1850 से अब तक चल रहा है। 1843 से अब तक लिखा पड़ा है, या 1850 से अब तक भी हो सकता था, तो यह वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्छा, 1643 से 1843 तक कौन सा काल चला था बेटा? रीति काल। 1918 से 1936 तक कौन सा चला था? ये बताया था शुक्ल युग या छायावादी युग। अब इसमें 1919 से भी हो सकता है, 1936 से 1943 तक शुक्लोत्तर या छायावादोत्तर युग होता है। उसके बाद है मतीराम किस युग के लेखक थे? तो मतीराम तो रीतिकाल के थे। अगला, अब हम ये 10 हमने विकल्प कर लिए, कौन से? जो हिंदी गद्य पद के होते हैं। हास्यरस का स्थायी भाव है, हास्यरस का स्थायी भाव सभी बच्चे जानते हैं, हास होता है। और अब हमारे सिलेबस में हास्य रस और करुण रस दो ही है, तो ऑप्शन शोक या हास्य यही होगा, लेकिन हास्य रस का स्थायी भाव हास्य और करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है। अगला, सोह तोड़े पीत पटु श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतपु परियो प्रभात, जिसमें मनु मानो जनु जानो इत्यादि शब्द आ जाते हैं वो कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार। और जिसमें सा सी से ये शब्द आ जाते हैं तो वो उपमा अलंकार। और इनमें से कुछ नहीं आता रूपक अलंकार, क्योंकि हमारे तीन ही सिलेबस में श्लेष अलंकार हमारे सिलेबस में नहीं है। अगला है रोला छंद में कितने चरण होते हैं? तो रोला छंद में बेटा तीन दो चार पाँच, कितने चरण होते हैं? चार चरण। आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया? उपसर्ग किसे कहा जाता है? जो शब्द के पहले लगाया जाता है, तो कौन सा लगाया गया? आ, यानी आ वाला इसका ऑप्शन सही हो जाएगा बिल्कुल। पंद्रह, रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? रचना के आधार पर वाक्य होते हैं तीन प्रकार के। अगला, पीताम्बर में कौन सा समास है? पीताम्बर में बहुव्रीहि समास है। कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है। सत्रहवां, आंसू का तत्सम रूप है। आंसू का तत्सम रूप हम जानते हैं अच्छे से क्या होता है। आंसू का तत्सम रूप होता है अश्रु। तो विकल्प कौन सा वाला सही हो जाएगा? अश्रु, यानी कि हमारा हो जाएगा ए वाला ऑप्शन सही। अगला, कृतवाच्य की में किसकी प्रधानता होती है? कृतवाच्य कर्ता की प्रधानता। ताभ्य शब्द में वचन एवं विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति बहुवचन। निम्नलिखित में से सर्वनाम है। सर्वनाम किसे कहा जाता है? जो जिस नाम की जगह पर, जैसे मैंने कह दिया मान लो नरेश उधर से आ रहा है, नरेश की जगह वह उधर से आ रहा है, या मैं अपना नाम को मैंने मैं बोल दिया तो वो सर्वनाम होते हैं, यानी वह, इसमें क्या हो जाएगा? सर्वनाम। अब ये बीस विकल्प हमारे इस तरह से थे। आप लोग एंड तक बने रहिए, बहुत ही अच्छी तरह से आपको ये पूरा पेपर सोल्व कराया जाएगा, क्योंकि अब हमारे वर्णनात्मक प्रश्न आ चुके हैं। खंड बा पूर्णांक पचास, ये हमें कहाँ पे करना है? कॉपी पर करना है। ध्यान से देखिएगा अब इसे, बहुत ही ट्रिक के माध्यम से पूरा पेपर आपको कराया जाएगा। निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तीन गुणा दो बराबर छः, यानी तीन प्रश्न है, दो दो नंबर का एक है, इस हिसाब से छः। हम इसे पढ़ेंगे। ये कोई बात नहीं है कि एक ही स्वभाव और रुचि के लोगों में मित्रता हो सकती है। बेटा मित्रता पाठ आ गया सीधा बिल्कुल। तो संदर्भ हम कैसे लिखेंगे? पहला प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? गद्यांश का संदर्भ लिखिए। संदर्भ, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। दो नंबर हमारे ये पक्के हो गए, मित्रता शब्द देखते ही मित्रता पाठ हो गया और इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल, दो नंबर पक्के। उसके बाद गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। बेटा व्याख्या तो इसे देखकर अपने शब्दों में कुछ भी लिख देते हैं। ये कोई बात नहीं कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। यानी मित्रता होने के लिए ये ज़रूरी नहीं कि दोनों एक ही काम करते हों, बल्कि जो मैं काम करता हूँ और जो दूसरा करता है तो मैं दूसरे वाले काम से आकर्षित होऊंगा, उसे देखूंगा यार कि इतना अच्छा काम है, लाओ मैं भी इससे ये बात काम के बारे में जानकारी ले लेता हूँ। तो ये सब बातें हम सोचकर उसे मित्रता बना लेंगे। बस लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित क्यों होते हैं? क्योंकि तीसरा वाला क्वेश्चन जो होता है लेखक के अनुसार कुछ नहीं, सामने ऊपर लिखा पड़ा है, जो कुछ है हमारे हिसाब से है, हम शब्द देखेंगे कौन सा आकर्षित आया। अब इसमें देखेंगे आकर्षित ये हैगा। अब इधर पहले वाले ब्राह्म से, यहाँ से समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। जो गुण हम में नहीं है, हम चाहते हैं कि कोई ऐसा मित्र मिले जिसमें वे गुण हों, तो यहाँ तक हम लोग पूरा लिख देंगे इसी। तो बहुत ही आसान है। तीसरा वाला क्वेश्चन तो इसमें देख के ऊपर वही लिख दिया जाता है। अगला, या तो हम इन तीनों के लिख दें प्रश्न, या फिर हम ये वाला कर दें, हे भक्त इन दोनों में से किसी एक के तीन के उत्तर लिखना होंगे, चाहे इसके तीनों लिख दो चाहे इसके तीनों, ये नहीं कि एक इसका दो इसके, ऐसे नहीं, या तो तीनों इसके या तीनों इसके। हे भगवान, तब के लिए विपत के लिए इतना आयोजन क्यों? परमपिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख ना मिलेगी? क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर ना बचा रह जाएगा? अब ये कौन से पाठ का है? ममता जयशंकर प्रसाद का। तो चाहे हम ये कर दें चाहे ये कर दें। अब आता है उसके बाद बेटा पद्यांश। क्या आता है? पद्यांश। तीन क्वेश्चन दो नंबर के छह नंबर होंगे। दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिरी लंगे, अंधन को सब कुछ दर्शाई, बहरे सुने गुंगी पिरी बोले, रंग चले सिर छत्र दराई, सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदोती भाई। चरण कमल बंदो हरिराई, अर्थात श्री कृष्ण के जो पैर हैं वो बिल्कुल कमल के समान कोमल हैं। तो ये हमें श्री कृष्ण का यानी कि सूरदास जी ने लिखा है। बहुत ही बहुत ही अच्छा एकदम तरीके से सूरदास जी ने श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया है। तो सूरदास जी ने किसका है? ये श्री कृष्ण का है। श्री कृष्ण के बारे में सूरदास जी ने लिखा है सब। क्या कहते हैं वो? चरण कमल बंदो हरिराई, कि चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगुगिरी लंगे, यानी जिनकी कृपा होने से जो पंगुगिरी लंगे, पंगुगिरी लंगे यानी कि जो पर्वत होता है वो लंगड़ा व्यक्ति भी पर्वत उलांग सकता है। अंधे को सब कुछ दिखने लगता है। बहरे सुने गुंगी पिरी बोले, बहरा सुनने लगता है और गुंगा पुनः बोलने लगता है। ये देखिए हमने पूरी व्याख्या इसकी करके रखी हुई है। भक्त शिरोमणि सूरदास श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों की वंदना करते हुए कहते हैं कि इन चरणों का प्रभाव बहुत व्यापक है। इनकी कृपा हो जाने पर लंगड़ा व्यक्ति भी पर्वतों को लांघ देता है और अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगता है। इन चरणों के अनोखे प्रभाव के कारण बहरा व्यक्ति सुनने लगता है और गूंगा पुनः दोबारा बोलने लगता है। किसी दरिद्र व्यक्ति पर श्री कृष्ण के चरणों की कृपा हो जाने पर वह राजा बनकर अपने सिर पर राज छत्र धारण कर लेता है। सूरदास जी कहते हैं कि ऐसे दयालु प्रभु श्री कृष्ण के चरणों की मैं बार बार वंदना करता हूँ। सूरदास जी कहते हैं मैं क्या करता हूँ? बार बार वंदना करता हूँ। तो इस तरह से हमें ये लिखना है। अब अगला क्या है? उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो चरण कमल बंदो हरिराय, ये रूपक अलंकार होता है। अब इन दोनों में हमें एक के प्रश्न उत्तर लिखना होते हैं। अगला है प्रश्न तीसरा। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया तरीके से हम आपको ये पेपर बताएंगे, इसलिए एंड तक देखिए बिल्कुल बिना स्किप किए वीडियो को। दिए गए संस्कृत गद्यांश में किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए। बेटा संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। अब ये दो प्लस तीन जो लिखा पड़ा है इसका मीन्स हुआ दो नंबर का संदर्भ, तीन नंबर का अनुवाद।
ईसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषाश्चिन केंद्रम अस्त्री, यानी कि वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। अब इसका अनुवाद क्या होगा? ईसा नगरी, यह नगरी भारतीय संस्कृति की केंद्र स्थल है। अतएव संस्कृत भारतस्य संस्कृतस्य आलोक सर्वत्र प्रस्तुत युगल यमराज दाराशिको अत्रगतित भारतीय दर्शन शास्त्र अध्ययनं करो क्रोध सतासे जानेन तथा प्रभावित अभवत यत तेन उपनिषदाश अनुवाद पारसी भाषा कारित। इसका भी हमने पूरा अनुवाद करके रखा है, आपको अभी दिखाते हैं ये किस तरह से हमें करना है और कैसे संदर्भ लिखना है। ये देखिए, यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा की केंद्र स्थली है। यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश सभी जगह फैला हुआ है। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था। वह अनेक ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ कि उसने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में कराया। और इसका संदर्भ क्या हो जाएगा? प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है, क्योंकि इसमें लेखक होते नहीं है, लेखक इसमें नहीं होते हैं। अगला या तो ये कर देते हैं या फिर ये कर देते हैं, ये है कौन सा, भारतीय संस्कृति का। इसके बाद दिए गए ससंदर्भ पद्यांश में एक संदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए। मीन्स हमें दो दे रखे होंगे ये, मान हित्वा प्रियो भवति, क्रोध हित्वा न शोचति, काम हित्वा भवति, लोभ हित्वा शुभी सुखेत, अथवा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। तो हिंदी में अनुवाद करना है तो अनुवाद तो हम आराम से कर देंगे, सर्वे भवन्तु सभी सुखी हो सभी निरोग हो, इसका हम आराम से अनुवाद कर देंगे और इसका पहले संदर्भ भी लिखना है। अगला, अपने स्वपठित खंडकाव्य के आधार पर निम्नलिखित में से किसी एक के प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी हमारे यहाँ पर जो आपके डिस्ट्रिक्ट में हो वो वाला हमें करना है। स्वपठित खंडकाव्य के एक एक प्रश्न का उत्तर देना है, सिर्फ एक प्रश्न का हमें। हमारे बदायूं जिले में तुमुल खंडकाव्य है, तो तुमुल खंडकाव्य के आधार पर लक्ष्मण का चरित्र चित्रण कीजिए। तो लक्ष्मण क्या है, इसके नायक हैं, और प्रतिनायक कौन है, मेघनाथ। लक्ष्मण नायक, प्रतिनायक कौन है, मेघनाथ। तो लक्ष्मण या प्रतिनायक में से मीन्स नायक या प्रतिनायक में से एक का चरित्र चित्रण आ जाता है। अगला क्या है, निम्नलिखित में से लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। एक रचना का, केवल एक रचना का उल्लेख करना है। एक रचना बेटा दो नंबर की है और जीवन परिचय तीन नंबर का है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये आप तीन अच्छे से याद कर लेंगे तो बढ़िया तरीके से हम लोग पाँच नंबर प्राप्त कर लेंगे। फिर भी हम आपको दिखा देते हैं कि किस तरह से हमें जीवन परिचय लिखना है। ये देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय। पहले सन, ये जो मैंने अंडरलाइन की है इसे आपको ब्लैक पेन से लिख देना है कि हिंद आज पहले लिखना के साथ इसका पहले लिखना। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम पंडित चंद्रबली शुक्ल था, जो सुपरवाइजर कानूनगो थे। बालक रामचंद्र शुक्ल ने एंट्रेंस हाई स्कूल की परीक्षा मिर्जापुर के मिशन स्कूल से उत्तीर्ण की। पूरा जीवन परिचय लिखने के बाद बेटा आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पूरा जीवन परिचय लिखने के बाद आखिर में ये प्रमुख रचना है, एक रचना का नाम जरूर लिखना है क्योंकि ये दो नंबर की रचना होती है, इस पर विशेष ध्यान देना है क्योंकि दो नंबर की एक शब्द होता है खाली, बस रचना दो नंबर का एक शब्द हम लिख देंगे, रस मीमांसा या चिंतामणि। ऐसी ही गद्य का आता है। इसी तरह से एक हमें पद का लिखना होता है, पद का जीवन परिचय भी ऐसे लिखना होता है, ये भी पाँच नंबर का है और इसमें भी एक रचना दो नंबर की होती है। अगला, अपने खंड, अपने पाठ्यपुस्तक में से खंडस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, दो नंबर का है बेटा, लेकिन इसमें ना आया हो। जैसे ज़्यादातर बच्चों को ये याद होता है सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्, लेकिन ये इसमें आया हुआ है तो हमें इसे नहीं लिखना है। और आप याद कीजिए दो, इसलिए दो या तीन श्लोक याद कर लीजिए, वहाँ लिखना है, ये लिख दीजिए आप दो दूरगामी चा साक्षरो नाचा पंडित, अमक स्फुट वक्ता चायु जानती सा पंडित, या फिर हम बंधन मरण बापी जो बापी पराजय उभयत्र वीर वीर भावई वीरता, ये भी हम लोग लिख सकते हैं। ठीक है, अगला है निम्नलिखित में से किन्हीं दो के संस्कृत में उत्तर दीजिए। हमें देगा वो चार पांच प्रश्न देगा, उसमें से दो के हमें लिखना होगा। जैसे एक ये दे दिया, बहुत आसान पूछता है, एक ये दे दिया पुरुराज का आसित, ये लिख दिया पुरुराज यवनराज चंद्रशेखर का आसित, चंद्रशेखर देशभक्त आसित, वीर कैन पूजते वीर वीरण पूजते, हम आराम से इसे कर देते हैं। अगला क्या है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय के बारे में निबंध लिखिए। निबंध का खास ध्यान रखना, पहले रूपरेखा लिखी जाती है क्योंकि दो नंबर की तो रूपरेखा ही होती है, उसके बाद डिटेल में मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा निबंध की, जो आपको पूरा संभाल के अच्छी तरह से निबंध के बारे में बता दिया जाएगा। अपनी विशेष रुचियों का उल्लेख करते हुए अपने मित्र को एक पत्र लिखिए। अब इसमें दो तरह के पत्र होते हैं, एक औपचारिक एक अनौपचारिक। तो वो पत्र की वीडियो मैं अलग आपको लेकर आऊँगा, जिसमें आपको सभी वीडियो सभी पत्र अच्छे से कर लेंगे। तो अब आप कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि हिंदी में कोई से भी सब्जेक्ट में किस टॉपिक पर वीडियो बनाई जाए ताकि आपके अच्छे नंबर आ सकें। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, बाकी बातें हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।